Welcome to Studykar. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे weekly current affairs को, जिसमें हम 7 अक्टूबर से 13 अक्टूबर 2024 तक के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखिएगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ईरानी ट्रॉफी 2024-25 का टाइटल किसने जीता है? आंसर हो जाएगा मुंबई की टीम ने। तो मुंबई की टीम ने शेष भारत को हरा करके ईरानी ट्रॉफी 2024-25 का खिताब अपने नाम कर लिया है और मुंबई ने इस ट्रॉफी को 27 साल बाद जीता है। इससे पहले उन्नीस सौ अंठानवे में ईरानी कप मुंबई ने जीता था। दोस्तों, ईरानी कप के बारे में आपको याद रखना है कि यह क्रिकेट से रिलेटेड है और इसका जो पहला आयोजन है वो उन्नीस सौ उनसठ-साठ में हुआ था और शेष भारत की टीम ने 26 बार इस टाइटल को जीता है। अगला क्वेश्चन है, बंजारा विरासत संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? आंसर हो जाएगा वासिम में। तो महाराष्ट्र के वासिम नामक स्थान पर बंजारा विरासत संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा और यह जो म्यूजियम बनाया गया है यह बंजारा समुदाय के लिए बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 700 बिलियन डॉलर विदेशी मुद्रा भंडार वाला दुनिया का चौथा देश कौन बना है? आंसर हो जाएगा भारत। दोस्तों, चाइना, स्विट्जरलैंड और जापान के बाद भारत 700 अरब डॉलर से अधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाला दुनिया का चौथा देश बना है। अभी वर्तमान की बात करें तो सितंबर 2024 तक भारत का जो कुल विदेशी भंडार था वो था 704.89 बिलियन डॉलर। अगला क्वेश्चन है, यूनाइटेड किंगडम चागोस द्वीप समूह को किस देश को सौंपने पर सहमत हुआ है? आंसर हो जाएगा मॉरिशस। यानी कि जो चागोस द्वीप समूह है ये मॉरिशस देश को प्रदान करेगा कौन? United Kingdom. तो इसके लिए अभी हाल ही में मॉरिशस और यूनाइटेड किंगडम की गवर्नमेंट के बीच में समझौता हुआ है। अगला क्वेश्चन है, भारत अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा दक्षता हब में शामिल हो गया है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा दक्षता हब की बात करें तो इसमें 16 देश शामिल हैं और इसका हेडक्वार्टर पेरिस, फ्रांस में है। इसकी स्थापना 2021 में की गई थी और आपको याद रखना है कि यह एक स्वैच्छिक सहयोग संगठन है, यानी कि इसमें जितने भी देश शामिल होंगे वो एक दूसरे को सहयोग करते हैं ऊर्जा दक्षता के क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रुवकुन को। तो इन दोनों वैज्ञानिकों को मेडिसिन का नोबेल प्राइज दिया गया है 2024 का। और आपको याद रखना है कि ये दोनों वैज्ञानिक अमेरिका से संबंधित हैं और उन्हें यह जो प्राइज दिया गया है यह माइक्रो आरएनए की खोज के लिए दिया गया है। आरएनए का मतलब क्या होता है? Ribo nucleic acid. दोस्तों, माइक्रो आरएनए से ये पता चलता है कि शरीर की कोशिकाएं कैसे बनती हैं और कैसे काम करती हैं। तो इन दोनों वैज्ञानिकों ने उन्नीस सौ में माइक्रो आरएनए की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है डब्ल्यूटीए चाइना ओपन 2024 का टाइटल किसने जीता है? आंसर हो जाएगा कोको गॉफ ने। तो दोस्तों, कोको गॉफ अमेरिका की टेनिस प्लेयर हैं, तो उन्होंने डब्ल्यूटीए चाइना ओपन 2024 का टाइटल अपने नाम कर लिया है। डब्ल्यूटीए का मतलब क्या है? वोमेन्स टेनिस एसोसिएशन, यानी कि यह एसोसिएशन महिलाओं से संबंधित जो टेनिस प्रतियोगिताएं होती हैं उनका आयोजन करवाता है। अगला क्वेश्चन है, अजीत विनायक गुप्ते किस देश में भारत के राजदूत बने हैं? आंसर हो जाएगा जर्मनी। तो जर्मनी देश में भारत के राजदूत कौन बने हैं? अजीत विनायक गुप्ते। जर्मनी की अगर हम बात करें तो इसकी जो कैपिटल है वो है बर्लिन और यह यूरोप महाद्वीप में स्थित है। चांसलर हैं यहाँ के ओलाफ स्कोल्ज और राष्ट्रपति हैं फ्रैंक वाल्टर स्टीनमेयर। अगला क्वेश्चन है, ओडिशा में लेपर्ड की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है, यानी तेंदुओं की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? छह सौ छियानबे। तो अभी हाल ही में ओडिशा राज्य में लेपर्ड की गणना की गई थी, तो उसमें ये बताया गया है कि 2022 में पाँच सौ अड़सठ लेपर्ड थे ओडिशा में, अब कितने हो गए हैं? छह सौ छियानबे, यानी कि 22% की वृद्धि हुई है। तेंदुआ रिपोर्ट 2024 की अगर हम बात करें तो इसे एनटीसीए के द्वारा जारी किया गया था। इसके अनुसार भारत में 13,874 तेंदुआ हैं और सबसे अधिक तेंदुआ मध्य प्रदेश में है 3,907। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने भारत की सबसे बड़ी हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना शुरू की है? आंसर हो जाएगा अडानी ग्रुप ने। तो दोस्तों, अडानी ग्रुप के द्वारा भारत की सबसे बड़ी हाइड्रोजन मिश्रण परियोजना की शुरुआत की गई है। तो इस परियोजना के माध्यम से जो नेचुरल गैस है उसमें ग्रीन हाइड्रोजन को मिलाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 2024 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा जॉन जे हाफफील्ड और जेफरी ई हिंटन को। तो दोस्तों, इन दोनों वैज्ञानिकों को 2024 का फिजिक्स का नोबेल प्राइज दिया गया है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला क्वेश्चन है, 2024 में फिजिक्स का नोबेल प्राइज किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है जॉन हाफफील्ड और जेफरी ई हिंटन को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा भौतिकी का नोबेल प्राइज प्रदान किया गया है और इन दोनों वैज्ञानिकों को ये जो नोबेल प्राइज दिया गया है ये artificial neural based machine learning के लिए प्रदान किया गया है। जॉन जोसेफ हॉफील्ड की बात करें तो इनका संबंध अमेरिका से है और जेफरी एवरेस्ट हिंटन ये एक ब्रिटिश कनाडाई कंप्यूटर वैज्ञानिक हैं। और जो जेफरी एवरेस्ट हिंटन है इन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का गॉडफादर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं दोस्तों, कैस सैयद किस देश के प्रेसिडेंट बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ट्यूनीसिया। तो ट्यूनीसिया देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? कैस सैयद। उनका कार्यकाल होगा पांच वर्ष का। ट्यूनीसिया अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, ट्यूनिस कैपिटल है और ट्यूनीसियाई दीनार यहाँ की करेंसी है और प्रेसिडेंट हैं कैस सैयद और पीएम है कामिल मद्दौरी।
यहाँ पर आप ट्यूनीसिया की लोकेशन देख सकते हैं, यहाँ पर स्थित है मेडिटेरियन सी। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र का सतहत्तरवां सत्र कहाँ आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा इंडिया में। तो दोस्तों नई दिल्ली में 7 से 9 अक्टूबर 2024 तक डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र का सतहत्तरवां सत्र आयोजित किया गया है और इस सत्र के अध्यक्ष बनाए गए थे भारत के हेल्थ मिनिस्टर जेपी नड्डा। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, किस राज्य में नशीली दवाओं की तस्करी से निपटने के लिए संकल्प पहल की शुरुआत की गई है? आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू जी, तो उन्होंने नशीली दवाओं की तस्करी से निपटने और नशीली दवाओं के आदि लोगों के पुनर्वास का समर्थन करने के लिए संकल्प पहल की शुरुआत की है। हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल को जरूर आप याद रखिएगा, वो कौन है? शिव प्रताप शुक्ल। अगला क्वेश्चन है, चौथी आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2024 पदक तालिका में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो भारत ने पहला स्थान हासिल किया है। आईएसएसएफ का मतलब होता है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। तो भारत ने कुल 24 मेडल जीते हैं इस प्रतियोगिता में, जिसमें 13 गोल्ड, 3 सिल्वर और 8 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। इटली दूसरे स्थान पर, नॉर्वे तीसरे स्थान पर रहा है। और यह जो चैंपियनशिप है यह पेरू की राजधानी लीमा में आयोजित की गई थी। अगला क्वेश्चन है, रसायन शास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2024 किसे मिला है? आंसर हो जाएगा डेविड बेकर, जॉन जंपर और डेमिस हसबिस को, यानी कि इन तीनों वैज्ञानिकों को 2024 का रसायन शास्त्र का नोबेल प्राइज दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उपरोक्त सभी। दोस्तों अगर हम डेविड बेकर की बात करें तो इन्हें इस पुरस्कार की आधी राशि प्रदान की जाएगी और जो बची हुई आधी राशि है वो इन दोनों को प्रदान की जाएगी। डेविड बेकर ने एक नए तरह के प्रोटीन की खोज की है, उसका निर्माण किया है, इसलिए उन्हें ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। और जो डेमिस हसबिस और जॉन जंपर हैं, उन्होंने एक ऐसा एआई मॉडल बनाया है जिसके माध्यम से कॉम्प्लेक्स प्रोटीन के स्ट्रक्चर को समझने में मदद मिलती है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा नायब सिंह सैनी। तो नायब सिंह सैनी का संबंध बीजेपी से है। तो इस बार हरियाणा के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को 48 सीट प्राप्त हुई हैं और हरियाणा की विधानसभा में सीटों की संख्या 90 है, जबकि बहुमत का आंकड़ा कितना है? 46। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजमार्गों और एक्सप्रेस वे पर यात्रा की सुविधा को बढ़ाने के लिए केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने कौन सी नीति शुरू की है? आंसर हो जाएगा हम सफर नीति। तो दोस्तों इस नीति के तहत राष्ट्रीय राजमार्गों यानी नेशनल हाईवे और एक्सप्रेस वे पर यात्रा की सुविधा को बढ़ाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद अलाउद्दीन खान महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका आयोजन मैहर मध्य प्रदेश में किया गया है। अगला क्वेश्चन है, शैक्षणिक स्वतंत्रता सूचकांक 2024 के अकॉर्डिंग 2013 और 2023 के बीच भारत का स्कोर शून्य दशमलव छह से घटकर कितना हो गया है? शून्य दशमलव दो, यानी कि भारत में जो शैक्षणिक स्वतंत्रता है वो कम हो गई है पिछले 10 सालों में। यानी कि पहले भारत का स्कोर शून्य दशमलव छह हुआ करता था, अब कितना हो गया है? शून्य दशमलव दो। ये रिपोर्ट किसने जारी की है? स्कॉलर्स एट रिस्क ने। अगला क्वेश्चन है, रतन टाटा जी का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों वह एक बिजनेसमैन थे, तो उनका अभी हाल ही में छियासी साल की उम्र में निधन हो गया है 9 अक्टूबर 2024 को। उनका जन्म हुआ था 28 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस को और इनका जन्म हुआ था मुंबई महाराष्ट्र में और इनका निधन भी मुंबई में ही हुआ है। और इनका धर्म क्या था? पारसी, ये आप जरूर याद रखिएगा। इन्होंने अमेरिका के कॉर्नेल यूनिवर्सिटी से शिक्षा हासिल की थी और इन्होंने बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर किया हुआ था। और आपको याद रखना है कि यह टाटा समूह के अध्यक्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से 2012 तक रहे हैं और कार्यकारी अध्यक्ष 2016 से 2017 तक रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2024 हान कांग को प्रदान किया गया है, उनका रिलेशन किस देश से है? आंसर हो जाएगा साउथ कोरिया। तो साउथ कोरिया की हान कांग को 2024 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है और उन्हें यह पुरस्कार ऐतिहासिक आघातों का सामना करने वाले और मानव जीवन की नाजुकता को उजागर करने वाले उनके गहन काव्य गद्य के लिए प्रदान किया गया है। उनकी एक रचना है जिसका नाम है द वेजिटेरियन, तो उसके लिए उन्हें 2016 में मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार प्रदान किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत 105वें स्थान पर है। तो अभी हाल ही में कंसर्न वर्ल्ड वाइड जो कि आयरलैंड की एक संस्था है और बेल्ट हंगर हिल्फ जो कि जर्मनी की संस्था है, तो इन दोनों के द्वारा ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 जारी किया गया है। इसमें भारत 127 देशों में 105वें स्थान पर है। पिछले साल यानी 2023 में भारत 111वें स्थान पर रहा है, 2022 में 107वें स्थान पर रहा है और इस बार के इंडेक्स में पहले स्थान पर 22 देशों को शामिल किया गया है। दोस्तों जो भी देश पहले स्थान पर हैं, इसका मतलब ये हुआ कि इन देशों में कम भुखमरी है और जैसे जैसे रैंक गिरती जाएगी भुखमरी उन देशों में उतनी ही ज़्यादा बढ़ती जाएगी। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा उमर अब्दुल्ला। तो उमर अब्दुल्ला केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर बने हैं। उनकी पार्टी का नाम है नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में जो विधानसभा के चुनाव हुए हैं उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के गठबंधन को 48 सीटें प्राप्त हुई हैं। जम्मू कश्मीर की विधानसभा में 90 सीटें हैं, बहुमत का आंकड़ा 46 है, इसलिए नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का जो गठबंधन है वो सरकार बनाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 13 से 19 अक्टूबर तक किस देश की यात्रा करेंगी? आंसर हो जाएगा अल्जीरिया, मॉरिटानिया, मलावी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, निहोन हिदांक्यो किस देश का ऑर्गेनाइजेशन है जिसे शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा जापान। तो जापान के एक ऑर्गेनाइजेशन निहोन हिदांक्यो को 2024 का शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है और उसे यह सम्मान दुनिया में परमाणु हथियारों के खिलाफ मुहिम चलाने के लिए प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, राफेल नडाल ने संन्यास की घोषणा की है, वह किस खेल से संबंधित हैं? आंसर हो जाएगा टेनिस। तो टेनिस के महानतम खिलाड़ी थे राफेल नडाल, तो उन्होंने अब संन्यास की घोषणा कर दी है। आपको याद रखना है कि उन्हें किंग ऑफ क्ले और राफा के नाम से भी जाना जाता था। राफेल नडाल ने अपने कैरियर में 22 ग्रैंड स्लैम खिताब जीते हैं, जिसमें 14 फ्रेंच ओपन, 4 यूएस ओपन, 2 विंबलडन और 2 ऑस्ट्रेलियन ओपन शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है, टाटा ट्रस्ट के नए चेयरमैन कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा नोएल टाटा। तो नोएल टाटा अब टाटा ट्रस्ट के अध्यक्ष बन गए हैं। उन्होंने रतन टाटा जी का स्थान लिया है। टाटा ट्रस्ट की स्थापना 1919 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2025 से 27 तक के कार्यकाल के लिए मानवाधिकार परिषद के लिए कितने सदस्यों को चुना है? आंसर हो जाएगा 18 सदस्यों को। तो इन 18 सदस्यों में Benin, Bolivia, Colombia, Cyprus, Qatar, Thailand ये शामिल हैं। और आपको याद रखना है कि जो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद है इसमें मेंबर कितने होते हैं? 47। अगला क्वेश्चन है, कैमूर टाइगर रिजर्व की स्थापना किस स्टेट में की जाएगी? तो आंसर हो जाएगा बिहार में। तो बिहार में एक नया टाइगर रिजर्व बनने वाला है जिसका नाम होगा कैमूर टाइगर रिजर्व। बिहार में पहले से एक और टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार के द्वारा राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन तिलहन कितने वर्ष के लिए शुरू किया गया है? आंसर हो जाएगा 7 वर्ष के लिए। तो 2024-25 से 2030-31 तक यानी 7 वर्ष के लिए ये तिलहन मिशन शुरू किया गया है और इसका उद्देश्य ये है कि भारत में तिलहन प्रोडक्शन को बढ़ावा दिया जाए, क्योंकि अभी भारत दुनिया में खाद्य तेलों का सबसे बड़ा आयातक देश है, यानी कि हम खाद्य तेल के लिए दूसरे देशों पर निर्भर हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने क्रिटिकल मिनरल्स की सप्लाई चेन के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर हो जाएगा अमेरिका। यानी भारत और अमेरिका के बीच क्रिटिकल मिनरल्स की सप्लाई चेन के लिए समझौता हुआ है। अगला क्वेश्चन है, पश्मीना ऊन किस केंद्र शासित प्रदेश से रिलेटेड है जिसे जीआई टैग प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा लद्दाख। तो लद्दाख के पश्मीना ऊन को अभी हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, पहला आदि गौरव सम्मान समारोह किस स्टेट में आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा इसका राजस्थान। तो राजस्थान में अभी हाल ही में मानगढ़ धाम में ये आदि गौरव सम्मान समारोह आयोजित किया गया है। तो इस सम्मान समारोह के दौरान आदि रत्न गौरव सम्मान, आदि सेवा गौरव सम्मान और आदि ग्रामोत्थान गौरव सम्मान प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई के कार्यकारी डायरेक्टर कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका अविरल जैन। तो अविरल जैन को अभी हाल ही में आरबीआई का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश मान सिंह राउत किस देश के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? आंसर हो जाएगा नेपाल। तो नेपाल देश के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? प्रकाश मान सिंह राउत। उन्हें शपथ किसने दिलाई है? तो नेपाल के राष्ट्रपति रामचंद्र पौडेल ने। नेपाल की कैपिटल काठमांडू, राष्ट्रपति Ramchandra Paudel, PM KP Sharma Oli, currency Nepali रुपया, सूर्य किरण अभ्यास भारत नेपाल के बीच होता है। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद मुइज्जू किस देश के राष्ट्रपति हैं जो भारत की चार दिन की यात्रा पर आए थे? आंसर हो जाएगा इसका मालदीव। तो मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू चार दिन की भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए थे और वह उनकी राष्ट्रपति बनने के बाद पहली आधिकारिक यात्रा है। अगला क्वेश्चन है, प्रयागराज में महाकुंभ 2025 के लिए नए लोगों का अनावरण किसने किया है? आंसर हो जाएगा इसका योगी आदित्यनाथ जी ने। तो दोस्तों 2025 में महाकुंभ का आयोजन प्रयागराज में किया जाएगा, तो उसके लिए एक नया लोगो लॉन्च किया गया है और इस लोगो को लॉन्च किया गया है योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मालाबार 2024 नौसैनिक अभ्यास कहाँ आयोजित किया जाएगा या कहाँ आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा विशाखापत्तनम में। तो 8 अक्टूबर से 18 अक्टूबर तक विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में इसका आयोजन किया जाएगा और इसमें चार देश शामिल होंगे, भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 अक्टूबर को हर साल वायुसेना दिवस मनाया जाता है, क्योंकि भारतीय वायुसेना की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र और भारतीय खेल प्राधिकरण यानी साई के सहयोग से राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा मुंबई में। तो दोस्तों महाराष्ट्र और भारतीय खेल प्राधिकरण यानी साई ने मुंबई के कांदीवली में राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए एक समझौता किया है। अगला क्वेश्चन है, सनथ जयसूर्या किस देश की क्रिकेट टीम के हेड कोच बने हैं? आंसर हो जाएगा श्रीलंका। तो श्रीलंका के पूर्व क्रिकेटर सनथ जयसूर्या को श्रीलंका का हेड कोच बनाया गया है। गौतम गंभीर भारतीय क्रिकेट टीम के नए हेड कोच हैं, इस बात को आप जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, संजीव कुमार सिंगला किस देश में भारत के एम्बेसडर बने हैं? आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो फ्रांस में भारत के एम्बेसडर कौन बने हैं दोस्तों? संजीव कुमार सिंगला। अभी तक वो है इजराइल में भारत के एम्बेसडर थे।
फ्रांस की कैपिटल पेरिस, इमैनुअल मैक्रोन राष्ट्रपति, करेंसी यूरो, पीएम है मिशेल बार्नियर। अगला क्वेश्चन है, भारत मालदीव को कितनी राशि की मुद्रा विनिमय सुविधा प्रदान करने पर सहमत हुआ है? आंसर हो जाएगा 400 मिलियन डॉलर, यानी कि भारत मालदीव को 400 मिलियन डॉलर की मुद्रा विनिमय सुविधा प्रदान करेगा। इससे दोनों देशों के बीच में करेंसी का आदान प्रदान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा विधानसभा चुनाव 2024 में किस पार्टी को बहुमत प्राप्त हुआ है? आंसर हो जाएगा इसका भारतीय जनता पार्टी को। तो भारतीय जनता पार्टी ने 48 सीटें जीती हैं, कांग्रेस पार्टी ने 37 सीटें जीती हैं, बाकी अन्य जो सीटें हैं यानी 7 सीटें किसने जीते हैं? अन्य पार्टियों ने जीती हैं या निर्दलीयों ने जीती हैं। हरियाणा में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? 90, बहुमत का आंकड़ा 46 है। हरियाणा के पहले चीफ मिनिस्टर थे भगवत दयाल शर्मा और वर्तमान में चीफ मिनिस्टर नायब सिंह सैनी हैं। देखिए, जम्मू कश्मीर में भी जो चुनाव हुआ था तो उसमें जो नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का गठबंधन है उसको 48 सीटें प्राप्त हुई हैं। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत को किस रोग से फ्री घोषित किया है? आंसर हो जाएगा ट्रैकोमा। तो ट्रैकोमा रोग से अभी हाल ही में भारत को मुक्त घोषित किया गया है। तो दक्षिण पूर्व एशिया के क्षेत्र में यह उपलब्धि हासिल करने वाला भारत तीसरा देश बना है। इससे पहले नेपाल और म्यांमार को भी ट्रैकोमा से मुक्त घोषित किया गया था। ट्रैकोमा आंखों में होने वाला एक संक्रामक रोग है, इसके कारण अंधापन हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस राज्य में लोथल राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद के डेवलपमेंट को मंजूरी दे दी है? आंसर हो जाएगा गुजरात। तो दोस्तों, केंद्र सरकार के द्वारा लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद के विकास को मंजूरी दे दी गई है, यानी कि लोथल में एक समुद्री विरासत परिषद डेवलप किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत किस वर्ष तक फ्री अनाज प्रदान किया जाएगा? आंसर हो जाएगा 2028 तक। तो जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है इसके अंतर्गत गरीबों को 5 किलो अनाज प्रदान किया जाता है फ्री में। यह योजना 2020 में शुरू की गई थी, अब इसको 2028 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, आसियान भारत समिट में हिस्सा लेने के लिए पीएम मोदी किस देश की यात्रा पर गए थे? आंसर हो जाएगा लाओस। ठीक है, तो लाओस में अभी हाल ही में 21वां आसियान भारत शिखर सम्मेलन और 19वां पूर्वी एशियाई शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है, तो इसमें पीएम मोदी जी ने हिस्सा लिया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में 5000 रन पूरे करने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? उनका नाम है जो रूट। जो रूट इंग्लैंड के बल्लेबाज हैं, इस बात को आप जरूर याद रखिएगा।
हरिकेन मिल्टन किस देश से टकराया है? आंसर हो जाएगा अमेरिका। यानी अमेरिका में एक अभी तूफान आया था जिसका नाम था मिल्टन और ये गल्फ ऑफ मैक्सिको में आया था, तो इसने फ्लोरिडा राज्य को प्रभावित किया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय महिला टीम ने एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो भारतीय वीमेंस टीम ने कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित की गई एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। देखिए दोस्तों, एशियन टेबल टेनिस संघ के द्वारा 1972 से इस टूर्नामेंट का आयोजन किया जाता है, तो उसके बाद से अब तक भारत ने इस चैंपियनशिप में कोई भी मेडल नहीं जीता था। अब भारत ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अगला क्वेश्चन है, 38वें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन 2025 में किस राज्य में किया जाएगा? आंसर हो जाएगा उत्तराखंड में। तो उत्तराखंड में 28 जनवरी से 14 फरवरी 2025 तक 38वें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया जाएगा और 37वें जो नेशनल गेम्स हैं ये 2023 में गोवा में आयोजित किए गए थे। अगला क्वेश्चन है, दूसरा सेना कमांडर सम्मेलन 2024 का पहला चरण कहाँ आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा गंगटोक में। तो दोस्तों सिक्किम की कैपिटल गंगटोक में अभी हाल ही में 2024 के सेना कमांडरों के सम्मेलन का पहला चरण आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, मेजर एटमॉस्फेरिक चेरेनकोव एक्सपेरिमेंट वेधशाला का उद्घाटन किस स्टेट या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? आंसर हो जाएगा लद्दाख में। तो ये जो वेधशाला स्थापित की गई है ये लद्दाख के हानले नामक स्थान पर स्थापित की गई है। अगला क्वेश्चन है, आसियान शिखर सम्मेलन 2024 किस देश में आयोजित किया गया है? तो यह लाओस देश में आयोजित किया गया है। तो 44वां और 45वां आसियान शिखर सम्मेलन लाओस देश की कैपिटल वियनतियाने में आयोजित किया गया है। थीम थी इसकी आसियान कनेक्टिविटी और लचीलापन बढ़ाना। अगला क्वेश्चन है, पी वेणुगोपाल का बयासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वह एक हार्ट सर्जन थे, तो उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। उन्होंने 1970 में देश में पहला पेसमेकर लगाया था। उन्नीस सौ चौरानबे में उन्होंने देश का पहला हृदय प्रत्यारोपण किया है। उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में पचास हजार से अधिक हार्ट सर्जरी की है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे वित्त निगम के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा मनोज कुमार दुबे। ठीक है, तो मनोज कुमार दुबे आईआरएफसी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बने हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने हिज्ब उत तहरीर संगठन को एक आतंकवादी संगठन घोषित किया है, इसका गठन कहाँ हुआ था? तो इसका गठन जेरूसलम नामक स्थान पर हुआ था। अगला क्वेश्चन है, आईएनएस तलवार भारत ब्राजील दक्षिण अफ्रीका समुद्री अभ्यास में शामिल होने के लिए कहाँ पहुंचा है? आंसर हो जाएगा साउथ अफ्रीका में। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। अब आपको बताना है कि राफेल नडाल ने संन्यास की घोषणा की है, वह किस खेल से संबंधित हैं और वो किस देश से संबंधित हैं। तो ये दोनों आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
दोस्तों, आप Studykar के ऐप को डाउनलोड कर लें, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको paid course, e book, test series, daily current affairs की पीडीएफ और टेस्ट पास मिल जाएगा। टेस्ट पास में क्या होगा तो भारत में जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आयोजित किए जाते हैं उन सभी के लिए टेस्ट यहाँ पर मिल जाएंगे। इस टेस्ट की वैलिडिटी होगी एक वर्ष की। तो दोस्तों, इस टेस्ट पास का यूज जरूर करें। सितंबर 2024 के Current Affairs की ई बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में ऐप पर मिल जाएगी। तो जैसे ही आप ई बुक वाले सेक्शन पर जाएंगे तो ये ई बुक आपको वहां पर मिल जाएगी। जनवरी 2024 से सितंबर 2024 तक के Current Affairs की ई बुक भी आपको वहां पर मिल जाएगी। ई बुक वाले सेक्शन पर आपको Current Affairs की ई बुक के अलावा gk की ई बुक भी मिल जाएगी, जैसे साइंस, पॉलिटी, इन सभी की ई बुक आपको वहां पर मिल जाएगी। Test Series वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो daily current affairs का टेस्ट और मॉक टेस्ट ये सभी मिल जाएगा। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें।